Hi everyone, welcome to Shakuntha's learning. Guys, जैसा कि आप सभी को पता है, यदि आप लोगों को CUET PG entrance examination के अंदर आपको एक पेपर देना होगा और उस पेपर के अंदर आपके दो पार्ट होते हैं, जिसमें Part A होता है और एक होता है आपका Part B। Part A के अंदर आप लोगों से बताऊंगा उसके बारे में। Part B के अंदर आप लोगों से डोमेन सब्जेक्ट का पूछा जाता है। डोमेन is कि आपका सब्जेक्ट क्या है, किस सब्जेक्ट से आपको एमएससी करना है, उससे आपके 75 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहाँ से डोमेन सब्जेक्ट का मतलब है जैसे आप मैथ्स से अपना एमएससी करना चाहते हो तो मैथ्स के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, बायोलॉजी से, zoology से करना चाहते हो तो zoology के, लाइफ साइंस से करना चाहते हो तो लाइफ साइंस के। यहाँ पे 75 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और 4 नंबर का एक क्वेश्चन होता है। उसके अलावा आपका जो Part A होता है ये एक कॉमन होता है सभी सब्जेक्ट्स के लिए, ठीक है। इसका एग्जाम पैटर्न है वो सेम रहता है और इसके अंदर आपके 25 क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं। आज की इस वीडियो में हम इस एग्ज़ाम के बारे में, जो Part A होता है स्पेसिफिकली सभी एग्जाम्स के लिए कॉमन, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। 100 मार्क्स का ये पूरा आता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके लिए CUET PG के। आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं CUET PG Part A के लिए, जिसकी फ़ीस है 200 रुपीज़ और जो बहुत ही प्यारा कोर्स रहेगा, छोटा कोर्स रहेगा, अप्रॉक्सीमेटली 8 टू 9 आवर्स का ही ये कोर्स रहेगा, जिसके अंदर हम लोग जनरल एप्टीट्यूड आपको सारा कवर करवाएंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, और साथ में कुछ क्वेश्चंस होंगे आपके प्रैक्टिस के लिए और साथ में टेस्ट सीरीज भी होगी। तो आप ये 200 में ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप, आप इन किसी सब्जेक्ट से एमएससी करना चाह रहे हो तो mathematics, zoology, life science, political science, sociology, इन 5 सब्जेक्ट्स के लिए आप हमारे कोर्सेज में इनरोल कर सकते हैं, जिसमें आपको कंप्लीट कोर्स मिलेगा इंक्लूडिंग that Part A. इनकी फीस mathematics की है 1000, बाकी सब की है 1500 और इन दोनों की कंबाइन करके कुछ 1800 है, ठीक है। तो आप इनमें इनरोल कर सकते हैं। मैं भी आप लोगों के साथ Part A का सिलेबस डिस्कस करता हूँ। Part A के अंदर बेसिकली आता क्या है और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है आपके एग्जाम में। Part A के अंदर आपके 3 सेक्शन होते हैं। पहला सेक्शन होता है जिसके अंदर आप लोगों से जनरल एप्टीट्यूड पूछा जाता है। सेकंड होता है आप लोगों का जिसमें English पूछा जाता है आपसे। थर्ड is GS, या फिर आप इसको करंट अफेयर भी बोल सकते हो, ठीक है। ये 3 इसके पार्ट होते हैं। यहाँ पर जनरल एप्टीट्यूड के करीब 8 से 10 क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। English के करीब 6 से 8 क्वेश्चन आपको यहाँ पे पूछे जाते हैं और 6 से 7 करीब इसी के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आपका जो वेटेज होता है इस एग्ज़ाम के अंदर इन तीनों का करीब करीब सेम रहता है, ठीक है। अभी सबसे पहले बात करते हैं जीएस की। देखो, जीएस एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसका कोई सिलेबस है वो डिफाइन नहीं रहता, आपको कहीं से भी कैसा भी क्वेश्चन है वो पूछा जा सकता है। तो मैं मेरे हिसाब से इन 6 से 7 क्वेश्चन के लिए प्रिपेयर करना बेवकूफ़ी वाली बात है, ठीक है।
ये चीज़ें आप लास्ट में जब एग्ज़ाम नज़दीक आता है, जब आप कुछ करंट की टॉपिक्स को रिवाइज़ कर सकते हैं, जस्ट पढ़ सकते हैं, आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, वो चीज़ आपके लिए हेल्प रहेगी। लेकिन किसी इसको पर्टिकुलरली टाइम देना कि हम लोग किसी कोर्स में इनरोल करेंगे, हमें जीएस बहुत बड़ा पढ़ना है, क्योंकि इसमें क्वेश्चन कहीं से भी पूछा जा सकता है कि ये इस, ये बुक किस राइटर ने लिखी थी, तो मेरे को नहीं लगता है कि इन छः से सात क्वेश्चन के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। हाँ, इतना पेपर इतना ईजी आता है कि छः से सात क्वेश्चन में आप मिनिमम दो से तीन क्वेश्चन ईजिली क्रैक कर सकते हो विदाउट एनी कोचिंग वगैरह। और यदि मैं कह रहा हूँ यदि तुम लोग किसी इसको अच्छे से पढ़ भी लोगे ना, तो छः से सात में से वही चार से पाँच क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाओगे। ये भी नहीं है कि पूरे छः के सात आप अटेम्प्ट कर दो। उसके बाद बात करते तो इसके बारे में, जीएस के बारे में मेरा कोई ख्याल नहीं है और ना मैं इसके लिए आप लोगों को कुछ पढ़ाने वाला कि भाई आप जीएस में ये पढ़ लो, क्योंकि मेरे हिसाब से एक इसका सिलेबस है वो बिल्कुल भी डिफाइन नहीं रहता है, कहीं से कुछ भी आ सकता है। तो उस चीज़ की तैयारी करने का मतलब भी क्या है कि जिसमें कुछ चीज़ डिफाइन ही ना हो, और वो भी एक एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए। उसके बाद बात करते हैं English की। English के अंदर आप लोगों के छः से आठ क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इसकी आप कितनी भी तैयारी कर लो, जो आपके बेसिक्स हैं और जो आप लोगों ने बचपन से अभी तक पढ़ते आए हो, यदि वो चीज़ स्ट्रॉन्गर है तो आप English में आराम से फोर क्वेश्चंस इजीली करेक्ट कर पाओगे। इसमें वोकेबलरी भी आती है, फिल इन द ब्लैंक्स भी आता है, स्पॉटिंग एरर्स भी आता है, एक एक क्वेश्चन करके ऐसा कुछ तो जनरल पूछी जाती है। इसके लिए बस आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, आपको बस प्रैक्टिस करनी है और इस प्रैक्टिस के लिए आपको हमारे इस कोर्स के अंदर प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस मिल जाएंगे। उसके बाद बात करते हैं जनरल एप्टीट्यूड की। जनरल एप्टीट्यूड आपका सबसे इंपॉर्टेंट है और मैं कह रहा हूँ यदि आप हमारे कोर्स में एनरोल करते हैं या फिर जब एग्ज़ाम नज़दीक होगा नज़दीक होगा कुछ मैं एक से दो वीडियो लेकर के आऊँगा इस Part - A के ऊपर कम्प्लीटली, यदि आप उनको भी फॉलो कर लेते हैं तो आपका काम बन जाएगा ईजिली। आठ से दस क्वेश्चन आते हैं, आठ क्वेश्चन सात क्वेश्चन मैं गारंटी दे रहा हूँ कि कहीं नहीं जाएंगे अगर आप प्रॉपर तरीके से जैसा मैं कह रहा हूँ या फिर जो फॉर्मूला शीट आपको मिलेगी, जो वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, जो क्वेश्चन प्रैक्टिस आपको करवाए जाएंगे, उन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आपके सात से आठ क्वेश्चन कहीं नहीं गए। सात से आठ क्वेश्चन यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएंगे। जनरल English के अंदर आप चार क्वेश्चन कर पाएंगे और रीजनिंग के अंदर, सॉरी जीएस के अंदर आप करीब करीब तीन से चार क्वेश्चन क्रैक कर सकते हैं इजीली। तो आठ और चार बारह, बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह क्वेश्चन आप लोगों के बिल्कुल इजीली मैं कह रहा हूँ आ सकते हैं इस एग्जामिनेशन के अंदर। और बाकी के पांच क्वेश्चन है वो डिपेंड करते हैं कि आपने अभी तक कितनी पढ़ाई करी है, अपनी सेल्फ स्टडीज़ कितनी करी है, और बाकी जो ईयर लॉन्ग तीन साल आपकी ग्रेजुएशन हो गया, क्लास ट्वेल्थ हो गया, तब तक आप लोगों ने क्या क्या पढ़ा है English और जीएस के अंदर, वो चीज़ मैटर करती है, ठीक है। पाँच क्वेश्चन वहाँ पे मैटर करते हैं। तो आप सिक्सटी मार्क्स आराम से निकाल सकते हैं हंड्रेड में से Part - A में से, ठीक है। और ये सिक्सटी मार्क्स है ना, jnu के अलावा बाकी हर यूनिवर्सिटी में बहुत मैटर करेंगे। du में मोस्ट प्रोबेबली मतलब कि अभी तक चल रहा है कि वो लोग Part A का जो मार्क्स है वो कंसिडर करेंगे, ठीक है, du के अंदर। बाकी अभी कंफर्म नहीं है। तो ये Part A के जो मार्क्स 60 मार्क्स आपने स्कोर किए ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर बहुत से बच्चे हैं जो ये 60 मार्क्स स्कोर नहीं कर पाते। रीज़न बीइंग वो पूरा टाइम अपना डोमेन सब्जेक्ट के लिए डेडिकेटेड रखते हैं कि हम लोग सिर्फ डोमेन में पढ़ेंगे, इसको छोड़ देते हैं। बहुत से बच्चे इस, इस पार्ट को स्किप कर देते हैं और ख़ासकर कि बायोलॉजी वाले स्टूडेंट्स हैं या फिर बीए वाले स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, जिनको एमए करना है, वो लोग इसके ऊपर बहुत कम ध्यान देते हैं क्योंकि जनरल एप्टीट्यूड से अक्सर बच्चे हैं वो भागते हैं, ठीक है, उसको अभी अडप्ट नहीं कर पाए हैं, उसको पढ़ते नहीं है, इस वजह से 60 मार्क्स से आगे हो जाते हैं। और इस 60 मार्क्स आपको पता ही है कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के अंदर एक एक नंबर की कितनी कीमत होती है, तो ये 60 मार्क्स आपके लिए बहुत मायने रखते हैं। आप आराम से कह रहा हूँ 50 भी ले आओगे, 60 यदि आप लोगों को ज़्यादा लग रहा है, मैं कह रहा हूँ 50 नंबर भी ले आओगे, और यदि 50 नंबर भी ले आए ना तो बहुत बड़ी बात है, ठीक है, बहुत ईजिली आप 50 नंबर लेकर के आ सकते हो। और कोई अच्छा पढ़ता है बच्चा जिसने प्रॉपर तरीके से पढ़ाई करी है, तो मैं कह रहा हूँ 70 मार्क्स 80 मार्क्स भी कोई डिफिकल्ट टास्क नहीं है Part A के अंदर लेकर के आना। और ये Part A आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, फ्री के मार्क्स हैं, 400 में से आप लोगों को 80 मार्क्स 70 मार्क्स तो इसी में मिल रहे हैं फ्री के, ठीक है। मात्र 8 से 9 घंटे का कंटेंट लेक्चर मैं दूंगा आप लोगों को, वो पढ़ना है, ठीक है। English के लिए प्रैक्टिस शीट्स दूंगा, 2 से 3 दूंगा, उनकी प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। उसके अलावा आप लोगों को इसमें कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है, बस उसके अलावा जो Part A की टेस्ट सीरीज़ होगी हमारी, 2 से 3 टेस्ट आपको मिलेंगे, उनकी प्रैक्टिस करनी है। करीब करीब 200 से 300 क्वेश्चंस की मैं प्रैक्टिस करवा दूंगा, 25 क्वेश्चन आते हैं। और मैं कह रहा हूँ लास्ट ईयर Part A का इतना ज़बरदस्त रिस्पॉन्स रहा था हमारा, का बच्चों से आप पूछ सकते हो, हमारे जो पढ़ाए हुए फॉर्मूला शीट्स थी, आप लोगों को जो भी पढ़ाया था वहीं से डायरेक्टली आपको क्वेश्चंस देखने को मिल रहे थे। इतनी प्रैक्टिस करवा दी थी आप लोगों को, साथ में 3 लेक्चर्स दिए थे मैंने सिर्फ Part A पर, और वो बहुत हेल्पफुल रहे थे। तो ये Part A बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको सीरियस लेना, इग्नोर मत करना किसी भी हाल में कि यार हम तो इग्नोर कर रहे हैं इसको और लास्ट में इसको कर लेंगे। हमारे जो लेक्चर्स आप लोगों को मिलेंगे वो मिलेंगे नेक्स्ट मंथ से, मीन्स अप्रैल से, क्योंकि मेरा अभी फोकस है कि आप अभी अपना जितना भी टाइम है वो सिर्फ डोमेन सब्जेक्ट को दो, इसको सिर्फ वीकली करो, हफ्ते में आपको एक लेक्चर देखना है, एक ही लेक्चर मिलेगा, ठीक है। फिफ्टींथ मार्च से स्टार्ट करेंगे और एक लेक्चर देखना डेली, हम सॉरी हफ्ते में, और एक ही लेक्चर मिलेगा। उसके साथ 10 से 15-20 क्वेश्चन का आपको प्रैक्टिस के लिए दे दिए जाएंगे, उनको आप प्रैक्टिस कर सकते हो। जो चीज़ मैं बता रहा हूँ वो कर लेना। बहुत से बच्चे कहेंगे सर हफ्ते में एक लेक्चर तो बहुत कम है। आपका मेन सब्जेक्ट ये नहीं है, आपका डोमेन सब्जेक्ट आपका मेन है। ये तो जस्ट एक कॉम्प्लीमेंट्री है कि हर संडे जैसे आपको छुट्टी मिल जाती है वैसे आपको बस अस्सी नंबर सत्तर नंबर आपको फ्री फॉकट के मिल रहे हैं, उनको आप ले सकते हैं। तो आप हमारे ऐप पर जाके इन कोर्सेज में इनरोल कर सकते हैं, बहुत अच्छे से तैयारी करिए। CUET PG में एंड तक आपको एडमिशन दिलवाने तक की गारंटी हमारी है। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर सकते हैं आप हमारे, आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है इस चैनल से।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye, take care.